हेलो फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम लोग MANOMETER के बारे में देखते हैं। MANOMETER को थोड़ा सा मैं मॉडिफाई करके भी आपको बताऊंगा कि MANOMETER को अगर हम एक INCLINED PLANE पे रख दें, INCLINED PLANE पे रख दें तो MANOMETER कैसे काम करेगा या क्या-क्या चेंजेस आएंगे जो कि हम एक सिंपल MANOMETER में जब इक्वेशंस अप्लाई करते हैं या कुछ किसी एक इक्वेशन पे आते हैं या प्रेशर को कैलकुलेट करते हैं, तो अगर हम उसको INCLINED PLANE पे रख दें तो हमें क्या-क्या चेंजेस करने पड़ेंगे या हमारी इक्वेशंस कैसे चेंज होंगी। इंटरेस्टिंग होगा, आइए शुरू करते हैं। तो पहले थोड़ा सा देख लेते हैं कि MANOMETER, MANOMETER क्या होता है। ये एक U TUBE MANOMETER होता है। <clears throat> बेसिकली देखिए दोनों साइड्स में, दोनों साइड्स में ये यूट्यूब होती है, पाइप होती हैं, और एक साइड में आप पहला वाला फिगर देखिए, फर्स्ट वन ये वाला देखिए, ये, ये फिगर, एक साइड में प्रेशर पी नॉट है लेफ्ट साइड में, राइट साइड में प्रेशर पी थ्री है। <clears throat> तो बेसिकली MANOMETER किस काम आता है? MANOMETER से हम किसी, आ, किसी भी चीज़ का एक प्रेशर को आइडेंटिफाई करते हैं, प्रेशर को, प्रेशर की वैल्यू मेज़र करते हैं बेसिकली। कि सपोज़ यहाँ पे मैंने एक बॉक्स लगा दिया, उसमें कुछ प्रेशर रहेगा, यहाँ पे कुछ बॉक्स लगा दिया, वहाँ कुछ प्रेशर रहेगा, या इधर बॉक्स नहीं लगाया है, ओपन टू एटमॉस्फेयर छोड़ दिया, तो प्रेशर यहाँ पे पी नॉट होगा। यहाँ पे पी थ्री एक कोई भी मेरा एक बॉक्स है या कुछ भी, कुछ भी हम कनेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे। तो पी थ्री हम कैसे निकाल सकते हैं अगर हमको पी नॉट पता है, और ये हाइट ऑब्वियसली यहाँ इस हाइट के साथ साथ आ, मेरा एक स्केल लगा रहेगा जिससे कि हाइट मैं मेज़र कर लूँगा, तो ये जो हाइट डिफरेंस है ये प्रेशर मैं पी थ्री कैलकुलेट कर लूँगा। सो बेसिकली MANOMETER जो है किसी भी वेसल के अंदर या किसी भी चीज़ के अंदर हमको प्रेशर मेजर करने का है तो हम MANOMETER से मेज़र कर सकते हैं हाइट डिफरेंस को मेज़र करके। ओके, तो कैसे काम करता है ये एक बार ये समझ जाएंगे कि काम कैसे कर रहा है, तो बाकी आ, इसको हम कैसे भी मॉडिफाई कर दें, MANOMETER को किसी एक्सेलरेटिंग फ्रेम में रख दें या इसको हम INCLINED PLANE पे रख दें, आ, आपके लिए ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं होगा। कंसेप्ट इसमें देखिए, MANOMETER का कंसेप्ट क्या है, the pressure at same height in the same fluid is same. ये स्टैटिक फ्लूइड के लिए बात कर रहे हैं। ये, ये फिगर देखिए, अगर मैं कोई भी एक हाइट लेता हूँ, हॉरिजॉन्टल लाइन हाइट, अच्छा ये इंपॉर्टेंट है, हाइट मतलब अभी केवल देखिए जो ये जो प्रेशर डिफरेंस आ रहा है, हमको मालूम है कोई भी वेसल में हम लोग अगर लिक्विड को फिल करते हैं तो ऑब्वियसली यहाँ पे प्रेशर अलग रहता है, इधर प्रेशर अलग रहता है, और जो ये प्रेशर चेंज हो रहा है it is only due to this gravity. G जी नहीं रहेगा तो ये प्रेशर डिफरेंस भी नहीं होगा। तो हाइट जब हम मेज़र कर रहे हैं, वर्टिकल हाइट की बात करते हैं, ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी जब हम इस U TUBE MANOMETER को INCLINED PLANE पे रख देंगे। तो वर्टिकल हाइट सेम पे, जैसे देखिए ये वाला देख लीजिए, पॉइंट वन देखिए, पॉइंट टू देखिए, सेम फ्लूइड पे सेम वर्टिकल हाइट पे। मैं वो हाइट कहीं से भी कर, कर, मेजर कर सकता हूँ। मैं बॉटम में एक लाइन खींच लेता हूँ ऐसे, और यहाँ से एक ये हाइट, ये दोनों हाइट देखिए, दोनों हाइट सेम है। या किसी भी आप हॉरिजॉन्टल लाइन से आप मेज़र करेंगे तो हाइट दोनों की सेम आएगी। बेसिकली हाइट जो है वो ग्रेविटी की डायरेक्शन में, यानी कि वर्टिकली डाउनवर्ड या अपवर्ड होनी चाहिए। तो सेम हाइट पे प्रेशर सेम रहेगा। ये आपको याद रखना है कि किसी भी स्टेटिक फ्लूइड में सेम, सेम फ्लूइड में ऑब्वियसली सेम हाइट पे, हाइट जो कि वर्टिकल, सेम वर्टिकल हाइट में जो प्रेशर रहेगा वो सेम रहेगा। तो हमने यही यूज़ किया। देखिए इस फिगर को देखिए, पॉइंट वन और टू पे हम लोग अप्लाई करेंगे। पॉइंट टू देखिए, पॉइंट टू पे ये प्रेशर पी थ्री एक्ट हो रहा होगा, यहाँ तो कुछ लिक्विड नहीं है तो ये प्रेशर पी थ्री एक्ट होगा। पॉइंट टू, पॉइंट टू का प्रेशर हमने देखिए पी थ्री लिखा। अब पॉइंट वन का प्रेशर निकालने के लिए, पॉइंट वन का प्रेशर ये हमको मालूम है P naught, suppose it is open to atmosphere या ये किसी और वेसल से कनेक्टेड है जिसका प्रेशर पी नॉट है। पी नॉट आया प्लस नीचे गए ग्रेविटी डायरेक्शन में, तो ये, ये जो वेट है ये भी ऐड हो जाएगा। P naught plus rho g H, P naught plus rho g H लिख दिया। फिर P two is equal to P three लिखा, पी थ्री क्या आ गया सिंपली मेरा P naught plus rho g H, H आपको मालूम है, पी नॉट मालूम है, आप सिंपली पी थ्री को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये एक सिंपल सा फंडा है, सिंपल सा प्रिंसिपल है U TUBE मैनोमीटर्स का। आपको बस करना क्या है, सेम हाइट पे दोनों साइड में प्रेशर्स को इक्वेट कर देना है। अब देखिए ये, ये फिगर देखिए, यहाँ पे एक दूसरा फ्लूइड दिया हुआ है, यहाँ पे कोई और फ्लूइड भरा हुआ है, ये ग्रीन कलर से देखिए दूसरा फ्लूइड भरा हुआ है, और ये मेरा जो मैनोमेट्रिक फ्लूइड है बेसिकली ये, ये कुछ भी हो सकता है, वाटर हो सकता है या कोई भी फ्लूइड हो सकता है। तो रेड कलर में मेरा मैनोमेट्रिक फ्लूइड है, लेफ्ट साइड में कोई एक फ्लूइड है, राइट साइड में दूसरा फ्लूइड है। ऑब्वियसली दोनों की हाइट्स डिफरेंट। अच्छा ये देखिए, यहाँ पे देखिए इधर, आ, ये देख के, ये फिगर को आप देख के ही आपको समझ जाना चाहिए कि आपका जो प्रेशर होगा इस लिम्ब में, राइट लिम्ब में, वो ज़्यादा होगा। दोनों साइड अगर प्रेशर सेम है तो देखिए दोनों इक्वल रहेंगे, दोनों साइड में सेम प्रेशर है। इधर मैंने प्रेशर बढ़ा दिया तो ये वाला जो ये इंक्रीज्ड प्रेशर है ये इस लिक्विड को इधर पुश कर देगा। तो इधर देखिए यहाँ पे प्रेशर बढ़ाया होगा, यहाँ ज़्यादा प्रेशर होगा, तभी इस लिक्विड को इसने थोड़ा सा पुश कर दिया, ठीक है। इसमें भी देखिए अब इसमें भी अगर आपको सपोज इसमें अप्लाई करना है तो सिंपल है, आप देखिए ये एक्स एक्स लगाया हुआ है, ये सेम लिक्विड में सेम हाइट पे पॉइंट्स हैं, इन दोनों पॉइंट्स पे कुछ नहीं करना है, प्रेशर को इक्वेट कर दीजिए। यहाँ आपको मालूम है पी ए है, पी ए है, पी ए प्लस ये हाइट आपको मालूम है पी ए, आप ऐसे लिखेंगे पी ए प्लस रो, इस ए वाले फ्लूइड का रो जी और ये H, H one, H one I think, हाँ एच वन है। और इस साइड देखिए, इस साइड क्या लिखेंगे इक्वेशन, यहाँ पे पी बी दिया हुआ है, पी बी, जस्ट मिनट इसको मैं डिलीट करता हूँ, पी बी, पी बी हो गया प्लस इस पी बी ग्रीन वाले लिक्विड में इतना आया हाइट, ये एच थ्री टोटल है तो ये जो है H three minus H two होगा, P B plus H three minus H two times rho B वाले जो फ्लूइड का डेंसिटी रो जी प्लस ये देखिए रेड वाला लिक्विड भी आ गया, तो H two rho manometer into G, ये इक्वेशन है। इसमें आपको कई सारी चीज़ें दी होंगी, कोई एक चीज़ पूछ रहा होगा, इससे आप निकाल सकते हैं। तो फंडा मेरा सेम रहा, कंसेप्ट सेम है, फंडामेंटल्स वही है कि सेम हाइट पे आपको बस क्या करना है, प्रेशर इक्वेट कर देने हैं। और प्रेशर कैसे आपको लिखना है वही बताया हमने कि कैसे लिखना है। यहाँ पे पी बी है, यहाँ हम नीचे चले तो नीचे जो भी जिस लिक्विड में जितनी हाइट चले उतना times rho G into H कर देना है। बाद में अगर कोई और लिक्विड आया तो उसका भी रो जी एच कर देना है और फिर इक्वेट कर देना है। I hope आपको अंडरस्टैंड हुआ होगा। अच्छा देखिए ये एक चीज़ दिया हुआ है, rho M is greater than rho A and rho M is greater than rho B. जो ये रो एम मतलब जो मैनोमेट्रिक फ्लूइड है इसकी डेंसिटी इधर वाले फ्लूइड से भी ज़्यादा है और इधर वाले फ्लूइड से भी ज़्यादा है। थोड़ा सोचिए ये ज़्यादा क्यों है, कम होगी तो क्या होगा, सोचिए, कमेंट में पूछिए अगर नहीं समझ पाना। ईजी है, थोड़ा सा आप जोर लगाएंगे आपको समझ में आ जाएगा। ओके तो अच्छा ओके सो सपोज ठीक है, ये थोड़ा सा एक बार यहाँ देख लेते हैं। ये जो भी है हमने देखा, देखिए प्रेशर डिफरेंस जो आ रहा है, जो हम ऊपर से नीचे जा रहे हैं, किसी भी फ्लूइड में ऊपर से नीचे जा रहे हैं, जी के कारण आ रहा है। अगर मैं किसी वेसल, ये वेसल में लिक्विड भरा है, इसको मैं ए से एक्सेलरेट कर दूं, ठीक है, अगर वन सेकेंड, अगर ये लिक्विड भरा हुआ है, देखिए सेम हाइट पे सेम प्रेशर है, राइट, यहाँ यहाँ यहाँ, बट ये वेसल को देखिए इसमें जो है सेम हाइट पे सेम प्रेशर नहीं रहेंगे, P one P two P three equal नहीं होंगे, P one P two P three equal नहीं होंगे, वही मैंने बोला।
क्यों? क्योंकि ये एक्सेलरेशन है तो इसमें बैठ के फिर आपको देखना पड़ेगा, इसमें इस, इस लिक्विड पे एक फोर्स आपको ये ए और लगाना पड़ेगा, तो इधर की ओर आपका प्रेशर थोड़ा बढ़ेगा, पी वन का प्रेशर ज़्यादा होगा, पी टू का कम होगा, पी थ्री का और कम होगा। इसी तरह अगर देखिए सपोज जी नहीं है, there is no जी, एक, एक हम ऐसे ग्रह पे जाते हैं जहाँ पे ग्रेविटी ख़त्म है, ग्रेविटी ज़ीरो है, और उसको मैं ए से करता हूँ एक्सेलरेट, तो मेरा जो लिक्विड का लेयर है देखिए ऐसा हो जाएगा, यहाँ खाली हो जाएगा। इस वर्टिकल डाउनवर्ड में या अपवर्ड में कोई प्रेशर चेंजेस नहीं होगा, इक्वल होंगे। प्रेशर चेंजेस किधर होगा? हॉरिजॉन्टली लेफ्ट और राइट डायरेक्शन में चेंज होगा। थोड़ा सा ध्यान, ध्यान दीजिए, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, आप समझ जाएंगे। आइए देखते हैं हमारा main topic, manometer on an inclined plane. अच्छा देखिए, MANOMETER हमने सिंपली यहाँ देखा, तो अगर दोनों साइड में देखिए प्रेशर सेम है तो मेरा सेम हॉरिजॉन्टल, अ, हाइट पे होगा, जो दोनों लिम्स में, अ, लिक्विड का लेवल होगा। बट यहाँ देखिए, जब मैं इसको inclined plane पे रख देता हूँ तो मेरा एक लिम्ब में लेवल यहाँ पे आया और दूसरी लिम्ब में थोड़ा सा नीचे आ गया। नीचे क्यों आया? देखिए मैंने कुछ किया नहीं, केवल inclined plane पे रखा हुआ है। मेरा जो जी था ग्रेविटी, ग्रेविटी के कारण ही ये जो लिक्विड के लेवल ऊपर नीचे हो रहे हैं या प्रेशर चेंजेस हो रहे हैं, वो तो मेरा सेम ही रहा। तो यहाँ पे भी मेरा सेम कंसेप्ट लगेगा, सेम हाइट पे। ये देखिए मैंने ग्रीन कलर से एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींची हुई है, इस लाइन पे पड़ने वाले जो भी पॉइंट्स होंगे उनका प्रेशर सेम रहेगा। तो ये पी वन देखिए, यहाँ पी वन मतलब यहाँ पे तो अगर ये ओपन टू एटमॉस्फेयर तो पी नॉट होगा, इधर भी पी नॉट होगा, तो इस लाइन पे ये पॉइंट यहाँ पड़ेगा, थोड़ा सा नीचे आएगा, तो ये P one P two equal होंगे, यानी कि पी नॉट के इक्वल हैं। इसके लिए मेरा जो राइट साइड में जो लिक्विड का लेवल है उसको थोड़ा सा नीचे जाना पड़ेगा। ये देखिए हाइट का गैप एच आ गया। ओके, इसमें कैसे करते हैं, इसमें करने का सिंपल, ओके, तो ये तो राइट साइड में हाइट मेरा तो लिक्विड लेवल है, नीचे आ जाएगा। अच्छा, तो अभी इसमें देखिए मैंने यहाँ पे मान लीजिए ये जो पॉइंट था ऊपर वाला, यहाँ पे प्रेशर है मेरा है पी नॉट, यहाँ पे प्रेशर है पी थ्री, यहाँ पे पी टू। ओके, तो अभी मुझे पी थ्री लिखना है, पी थ्री लिखना है तो मैं पी थ्री को कैसे लिखूँगा? इसको हम लोग दो तरीके से कर सकते हैं। पहला तो अपना सिंपल है, पी थ्री आप देखिए इस जो पी वन से कितना नीचे आया, वर्टिकली डाउनवर्ड कितना आया, तो P one P three equal to P one, तो मैं पी वन लिखूंगा, P one plus vertically downward suppose अगर मैं ये अज्यूम करूं कि मैं एच, एच ये वाला, सॉरी एच देखिए, ये जो एच है वो, अ, इस U TUBE MANOMETER की लिम्ब के अलोंग है, एच नीचे आया तो मेरा ए बी कितना होगा, क्योंकि मेरा ए बी ही वर्टिकली डाउनवर्ड है, सिंपल सा एच कॉस थीटा हो जाएगा। थीटा मेरा अगर ये है, थीटा है, देखिए ध्यान दीजिए, अगर ये थीटा है तो देखिए ये थीटा है तो ये मेरा ये थीटा हो जाएगा, ये थीटा हो जाएगा तो मेरा ये भी थीटा हो जाएगा। थोड़ा ज्योमेट्री देखिए, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, सिंपल है, कुछ इशू नहीं है इसमें। देखिए ये मेरी ये जो लाइन है ये पैरेलल टू दिस लाइन है, ये पैरेलल टू दिस लाइन है, और इस लाइन का जो हॉरिजॉन्टल लाइन से एंगल है, ये मेरी हॉरिजॉन्टल लाइन है, उससे एंगल थीटा है, तो यहाँ भी थीटा, तो यहाँ भी थीटा हो गया, यहाँ थीटा हुआ तो अगर मैं इस ये और ये करूँ कम तो ये मेरा नाइन्टी माइनस थीटा हो जाएगा और फिर ये मेरा थीटा हो जाएगा क्योंकि ये परपेंडिकुलर है। ओके, तो ये थीटा हो गया, ये थीटा हो गया तो मेरी जो ए बी है वो एच कॉस थीटा हो गई, तो मेरा P three is equal to P one plus rho g h cos theta. This is the simplest method कि आपको मालूम है, भले ही मैंने इसको वर्टिकल इंक्लाइन पर रख दिया है, थीटा एंगल है, फिर भी मेरा जो इक्वेशन है P is equal to P naught plus rho g h वो होल्ड ट्रू करेगा। खाली मुझे क्या करना है, एच को मेरा वर्टिकली डाउनवर्ड ही लिखना है। या दूसरा देखिए, अगर मेरा जी है तो जी तो वर्टिकली डाउनवर्ड लगा, ठीक है, ये मेरा थीटा हो गया, जी को मैं कंपोनेंट कर लूँ दो, ये थीटा है जी कॉस थीटा, तो मेरा जो इस लिम्ब के अलोंग है जी कॉस थीटा है इसके, और इसके परपेंडिकुलर में जी साइन थीटा है। परपेंडिकुलर से मुझे कुछ मतलब नहीं है अभी, क्योंकि मैं इस लिम्ब के क्रॉस अलोंग जा रहा हूँ, तो ये जी कॉस थीटा है, ठीक है। तो एच तो मैं एच ही लूँगा, बट जी की जगह मैं जी कॉस थीटा ले लूँगा, तो फिर मेरा रो जी रो क्या लिखेंगे pressure at this point P three is equal to P one plus rho g की जगह g cos theta into h. तो आप किसी भी मेथड को यूज़ कर सकते हैं, सिंपल मेथड यही है, बट इसमें क्या है, आपको थोड़ा सा आपको कन्फ्यूजन हो सकता है कि मैंने इधर इस प्लेन इंक्लाइन पे रख दिया है तो मुझे एच ये लेना है या एच वर्टिकल डाउनवर्ड लेना है। तो अगर आप जी ले रहे हैं तो आपको एच वर्टिकल डाउनवर्ड ही लेना है, दिस इज़ नथिंग।
There is no need to panic, but देखिए ये जो जी है कंसेप्ट वाइज आए, जो जी है ग्रेविटी वही रिस्पॉन्सिबल है इस प्रेशर डिफरेंस के लिए। तो आप जी को कंपोनेंट भी कर सकते हैं, जी ऐसा ऐसा करके, जी कॉस थीटा है, इसकी हम बात नहीं करेंगे, ये कंपोनेंट की बात करेंगे क्योंकि ये अलॉन्ग द पाइप है। तो आप जी कॉस थीटा रखिए और जो पाइप के अलॉन्ग जितना भी हाइट आपको ले जाना है ले जाइए, सिंपली सा जो जी कॉस थीटा इंटू वो हाइट लिख देंगे तो आपको प्रेशर निकाल आएगा। ओके, फंडामेंटल कंसेप्ट सेम ही है। आप भले ही मैंने यूट्यूब को, सॉरी, MANOMETER को मैंने INCLINED PLANE पे रख दिया है, फिर भी आपका जो basic concept, basic fundamental concept है वो that remain the same. P is equal to P one plus rho G H, same height पे। हाँ, इसमें, इसमें देखिए इंक्लाइन पे सेम हाइट पे प्रेशर सेम रहेगा, बट वो सेम हाइट आपकी वर्टिकली अपवर्ड होनी चाहिए, वर्टिकली डाउनवर्ड होनी चाहिए। देखिए ये दोनों जो पॉइंट हैं, ये जो पॉइंट है वन और टू, ये वर्टिकल, मतलब यहाँ से वर्टिकल्स लेंगे मैं, ये, ये जो पॉइंट है ये, ये वर्टिकल, वर्टिकल सेम हाइट पे हैं, इसके लिए दोनों प्रेशर सेम है। ऐसे अगर मैं पी थ्री देखूँ तो पी थ्री ऐसे लगाऊँ, उसके लिए मुझे एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचनी पड़ेगी, शायद यहाँ कहीं होगी, तो ये मेरे ये दो पॉइंट का प्रेशर सेम रहेगा। तो अगर आपको प्रेशर सेम की कंडीशन लगानी है तो आपको वर्टिकली डाउनवर्ड या वर्टिकली अपवर्ड में ही लगाना पड़ेगा। आई होप ये MANOMETER की क्लास आपको पसंद आई रहेगी। ओके, ठीक है, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।